पहले खबर है सिवान से जोहा सिवान के हसनपूरा थाना शेतर के अरंडा गाउं की समीप सिवान सीसवन मुख्यमार्ग पर शुकरवार के रात एक अनियंत्रित बोलेरों ने बुलेट सवार तीन युवकों को कुचल दिया हाथसे में तीनों युवक गंभीर रूप से घायल हो गया जिसमें एक युवक की स्तिती गंभीर बताते हुए चिकिस सकों ने सदर अस्पताल से पटना रिफर किया है हाथसे में घायल युवकों की पहचान खोजेपुर गाउनिवासी शोयब अली के 26 वर्सिये पुत्र दिलशाद अली 22 वर्सिये अकड़म अली 21 वर्सिये सानवी हुसैन के रूप में हुई है वही घटना में शोयब अली की इस्तिती गंभीर बनी हुई है वही हाथसे के वक्त अस्थानिये लोगों की बदत से सभी पीरितों को उठा कर आननफानन में हसनपूरा के एक नीजी अस्पताल में इलाज के लिए लाए गया इसके बाद चिकिस्तकों ने सभी की स्तिती गंभीर बताते हुए प्रात्मे कुपचार के बाद सदर अस्पताल रेफर कर दिया प्रत्यक्ष दर्शियों ने बताया कि बोलेरो तेज रफतार सिब में सीस्वन की तरफ जा रही थी इसी दोरान बकरी को बचाने के चकर में बोलेरो अनियंद्रित हो गई और सीधे युवक के बुलेट बाइक में टक कर मार दिया जिसके बाद तीनों बाइक सवार युवक सरक से कड़ीब 10 फीड दूर गड़े में चला गया गटना की सूचना के बाद मौके पर पहुंची पोलिस ने यातायात को फिर से चालू कराया वह घायलों को सदर अस्पिताल भेजवा मामले की जाएंश शिरू कर दी है अगली खबर है गुपालगन से जहां शैक्षिनिक वर्स 2023-24 के लिए सैनिक स्कूलों में प्रवेश के लिए ओनलाइन आवेदन पत्र जमा किया जाड़ा है 30 नवेंबर तक शातर अपने पूर्णे भड़े हुए आवेदन को ओलाइन करेंगे बता दे कि सैनिक स्कूलों को सैनिक स्कूल सोसाइटी के तहत रक्षा मंत्राले द्वारा नियंत्रित किया जाता है इसके लिए जिले के हत्वा में अस्थापित स्कूल में 80 चातरों का नमांकन किया जाएगा जिसमें से 10 सीट चातरों के लिए आरक्षित किया गया है साथी सैनिक स्कूलों में उन बच्चों के लिए सीटे आरक्षित है जो रक्षा विभाग में सेवारत है सैनिक स्कूल सोसाइटी उन बच्चों को भी प्रवेश प्रदान करती है जिनके माता पिता की कोई रक्षा प्रिष्ट भूमी नहीं है औल इंडिया सैनिक स्कूल इंटरेंस एक्जाम 2023 के लिए आठ जैनवरी को परिक्षा योजित किया जाएगा जिसमें जिले भड के सरकारी स्कूलों में पांचवी चापास शात्र आवेधन करेंगे शात्रों का चवयान लिखत परिक्षा की साथ ही शारीरी की जाच में फिट रहने पर होगा उमिद्वारों को अपना आवेधन 35 नवंबर तक ओनलाइन भुगतान के लिए साथ जमा करना होगा स्कूल प्रवेश परिक्षा की भाषा कक्षा 6 के लिए अंग्रेजी, हिंदी तथा राज्य की अस्थानिय भाषा होगी वहीं कक्षा 9 के लिए केवल अंग्रेजी भाषा में लिखित परिक्षा होगी उमिद्वार जो सामान ने ओबीसी और रक्षा श्रेनी से संबंधित है उनको 650 रुपे तथा अनुसुचित जाती अनुसुचित जन जाती वर्गों के लिए उमिद्वारों के लिए 500 रुपया परिक्षा शुल्क जमा करने होगे अगली खबर छप्रा में बिजली के तार से निकले च्विंगारी से एक दुकान में आग लग गई पूरा मामला बनियापूर प्रखंड के भठी शहाबुदीन गाउं का बताया जा रहा है जहां बिजली के तार तूट जाने से दुकान जलकर राख हो गया इस अगलगी में 4 लाख रुपय का नुकसान बताया जा रहा है दुकानदार के पहचान बनियापूर थाना चेतर के भठी शहाबुदीन गाउनिवासी शेर साई के रूप में हुई है जला हुआ दुकान रुई संबंधित बताय जा रहा है जहां रुई संबंधित कारे और निर्मान होता था दरसल शनिवार के हले सुबा पोल से बिजली का तार तूट कर दुकान पर गिर गया जिसके बाद दुकान में आग पकड़ लिया अस्थानिय लोगों की ततपरता के चलते आग पर काबु पाये जा सका लेकिन जब तक आग पर काबु पाये जा थका तब तक आग ने चार लाख रुपे का नुकसान पहुचा दिया था इसमें रूई से बने सामान सहीत नगद रुपे भी जलकर राख हो गए अगली खबर IPS अधिकारी आदित्य कुमार के खिलाफ जल्दी इश्तिहार जारी हो सकता है गिरवतारी वारेंट जारी होने के बाद अब तक EOU को चकमा दे रहे आदित्य कुमार यदी नहीं पकड़े गए तो वारेंट लोटाते हुए अदालत से उनके खिलाफ इस्तिहार जारी करने का नुरोध किया जाएगा ऐसे होने पर उनकी मुश्किले बढ़ जाएगी इस्तिहार जारी होने के बाद वहाजिर नहीं हुए तो कुरकी जबती की जाएगी पटना उचे नयाले के मुख्या नयाधीश के नाम पर डीजेपी सबेत अन्य अफसरों को फोन करा के मामले में अभियुक्त आदित कुमार के खिलाफ चार नवंबर को वारेंट जारी किया गया था गिरफतार के लिए आर्थिक अपराद इकाई ने डीएसपी रैंक के अधिकारी के नेत्वित में विशेस्ट टीम का गठन किया है यह टीम लगातार उनके ठिकानों की तलाश में जुटी हुई है पर अब तक कामियाबी नहीं मिल पाई अधिकारियों ने बताये कि वो गिरफत में नहीं आये तो वारेंट लोटाते हुए इस्तिहार जारी करने का अनुरोध अदालत से किया जाएगा एक बार इस्तिहार जारी हुआ तो उन्हें आत्म समर्पन करना ही होगा यदि वो ऐसा नहीं करते है या इस बीच गरफतारी नहीं होती है तो फिर कुर्की वारेंट जारी करने के लिए EOU कोट जाएगी सूतरों के मताबिक जालसाजी के मामने में अभी शेक अगरवाल के गरफतारी के बाद से आदित्य कुमार ने अपना मुबाइल फोन बंद कर लिया था तब से अब तक एक बार भी मुबाइल ओन नहीं हुआ है पुलिसिया हतकंडो से वाकिप होने के चलते ही उन तक पहुँचने में समय लग रहा है ऐसे भी संभावना जुताई जा रही है कि वह किसी अन्ने मुबाइल नंबर का इस्तमाल जरूरी संपर्क के लिए कर सकते है अलांकी EOU की भी सभी पहलूओ पर पैनी नेजर है